हाय एवरीवन, मैं पिंकी काबरा आज आपके लिए लाई हूँ एक ऐसी पनीर की रेसिपी जो मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि आपने आज तक कभी नहीं खाई होगी। बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस ये सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। स्वागत है आपका मेरे चैनल SHADES OF FOOD में। Soya Paneer Korma बनाने के लिए सोया बड़ी को गर्म पानी में डालेंगे और पाँच से सात मिनट रखेंगे, जिससे ये फूल कर एकदम सॉफ्ट हो जाएंगी। अब एक बर्तन के अंदर एक लीटर दूध डालेंगे और फुल फैट मिल्क यूज़ करेंगे और इसमें एक चम्मच नींबू का रस डालेंगे। आप चाहें तो Vinegar का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। दूध को फाड़कर हमें इसका पनीर बनाना है। अब इसके अंदर फ्लेवर के लिए हम चिली फ्लेक्स और थोड़ी सी भुनी हुई कस्तूरी मेथी का पाउडर ऐड करेंगे और अच्छे से हमारा दूध फटकर तैयार हो चुका है और पनीर तैयार होने वाला है। अब इसके अंदर हम सोया बड़ी डालेंगे। सोया बड़ी हमारी ठंडी हो चुकी हैं। अब इन्हें इनका पानी एकदम अच्छे से स्क्वीज़ करके इनका एक पेस्ट बनाएंगे। मिक्सर जार में सारी सोया बड़ी डालेंगे और इस तरीके से इन्हें दरदरा पीस लेंगे। अब इन्हें भी फटे हुए दूध के अंदर डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। आप चाहें तो जिस टाइम नींबू का पानी डालें उससे पहले भी ये सोया बड़ी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे और पनीर और सोया बड़ी एकदम अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब इसको एक कपड़े में निकाल लेंगे और इसका पनीर सेट होने के लिए रखेंगे। एक से डेढ़ घंटे के अंदर इसका पनीर एकदम अच्छे से सेट हो जाएगा। देखिए कुछ इस तरीके से थोड़ा पानी और डालेंगे जिससे कि नींबू की खटास निकल जाए। पूरा पानी निकाल कर इसे कुछ इस तरह से भारी बर्तन से या किसी भी चीज़ से दबाएंगे जिससे कि पनीर सेट हो जाएगा। एक से डेढ़ घंटे बाद देखिए हमारा पनीर कितने अच्छे से सेट हो चुका है। सोया बड़ी की मात्रा पनीर से हमें थोड़ी कम ही रखनी है, नहीं तो पनीर बिखर जाएगा। और देखिए बहुत ही बढ़िया पनीर बनकर तैयार हुआ है। आप चाहें तो इससे और भी पनीर की सब्जियां बनाकर तैयार कर सकते हैं। बहुत ही हेल्दी रहता है ये पनीर। अब इसे हम डीप फ्राई करेंगे। आप चाहें तो इसे शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। डीप फ्राई करने के बाद के अंदर इसे हम ठंडे पानी के अंदर डालेंगे जिससे कि ये पनीर हमारा थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। अब थोड़ी सी देर इसे ठंडे पानी के अंदर डुबो के रखेंगे। आइए इतनी देर के अंदर थोड़े से प्याज फ्राई करते हैं। इन्हें हमें गोल्डन ब्राउन करना है। तीन से चार प्याज लिए मैंने medium साइज़ के। डेढ़ से दो कप दही लिया है। दही बिल्कुल भी खट्टा नहीं होना चाहिए और अच्छे से मैश किया हुआ होना चाहिए। अब इसके अंदर हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। नमक हम इस टाइम अभी नहीं डालेंगे, नहीं तो नमक डालने से हमारा दही फट जाएगा। प्याज अच्छे से ब्राउन हो चुके हैं। इसमें अब लाल मिर्च, अदरक और लहसुन की कलियां डालेंगे और इन्हें भी भून लेंगे। आप चाहें तो अगर आपके पास पेस्ट रेडी है तो बाद में सब्जी में तड़का लगाते टाइम पे भी आप इनका पेस्ट डाल सकते हैं। पाँच से सात काली मिर्च डालेंगे, दो इलायची डालेंगे, दो से तीन साबुत लाल मिर्च डालेंगे। सभी चीज़ें भुन चुकी है, अच्छे से इन्हें निकाल लेंगे और इनका एक पेस्ट तैयार करेंगे। हल्का सा ठंडा होने के बाद में थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इनका एक पेस्ट तैयार करेंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक comment शेयर ज़रूर कीजिएगा। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, प्याज ठंडे हो चुके हैं। अब एक पेस्ट तैयार करेंगे। देखिए एकदम स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार हो गया है।
आइए अब आगे की तैयारी करते हैं। एक कढ़ाई के अंदर थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और थोड़ा सा Butter और ऐड करेंगे। अब इसके अंदर जो लाल मिर्च और एक तेज़ पत्ता डालेंगे, खड़े मसाले, काली मिर्च और इलायची हमने पहले ही ऐड कर दी थी। अब प्याज का जो पेस्ट हमने तैयार किया था वह ऐड करेंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे ऑयल सेपरेट होने तक भूनेंगे। अब इसके अंदर जो दही हमने मिक्स किया था वह ऐड करेंगे, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे जिससे कि इस ग्रेवी का कलर बहुत ही बढ़िया आ जाएगा। अब दही डालेंगे फेंटा हुआ जो हमने रखा था, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे लगातार स्टर करते हुए नहीं उबाल आने तक। अब इसके अंदर उबाल आ चुका है, हम एक चम्मच या स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। और पनीर देखिए हमारा एकदम अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, इसका पानी एकदम अच्छे से निचोड़ लेंगे और हमारी ग्रेवी में ऐड करेंगे। अगर आपका दही हल्का सा खट्टा है तो आप इस टाइम पे छोटे आधी चम्मच चीनी का भी ऐड कर सकते हैं, जिससे कि दही की खटाई बैलेंस हो जाएगी। पूरा पनीर ऐड करने के बाद के अंदर इसमें स्लाइस की हुई हरी मिर्च डालेंगे, रोस्ट करी हुई कसूरी मेथी का पाउडर डालेंगे और बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। और देखिए कितना बढ़िया कलर आया है हमारी सब्ज़ी का। Soya Paneer Korma तैयार है। आप इसे बटर नान, लच्छा पराठा या राइस के साथ सर्व कर सकते हैं। आइए करते हैं इसकी प्लेटिंग। एक प्लेट के अंदर ये सब्ज़ी सर्व करेंगे। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी। आशा करती हूँ आपको मेरी बनाई हुई रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तैयार है स्वादिष्ट और लाजवाब soya Paneer Korma. देखिए बहुत ही बढ़िया रंगत और बहुत ही बढ़िया खुशबू के साथ हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगेगा, लेकिन बहुत ही बढ़िया रिज़ल्ट आएगा।